सो है गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Lloyds engineering works limited को लेकर। तो लॉयड्स इंजीनियरिंग में आपने देखा होगा प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान पाँच परसेंट की गजब की रैली बनते हुए नजर आई थी और इस तेज़ी के पीछे एक्चुअली में रीज़न क्या रहे हैं वो सभी को पता होगा, अगर नहीं पता है तो आपको बताएंगे इस वीडियो में। और कल के क्या कुछ मोमेंटम स्टॉक के बनेंगे उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो आपको पता होगा अभी ये जब से इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आए थे और रिजल्ट्स काफ़ी शानदार आते हुए नजर आए थे, कंपनी ने काफ़ी शानदार प्रॉफिट बनाया था। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर आप लोग देखोगे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर आप लोग देखोगे, बहुत अच्छा प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट किया। लेकिन उसके बाद भी स्टॉक में कुछ खास मोमेंटम नहीं बने हैं, क्योंकि एक तो आप लोग देखोगे भी इसका जो पीई है वो थोड़ा हाई है पहले से ही, ठीक है। उसके बाद जो पीछे मार्केट में माहौल बना हुआ था वो आपने देखा होगा, तो इन सब का दबाव हमें स्टॉक के ऊपर देखने को मिला था और रिजल्ट्स के कुछ खास असर स्टॉक के ऊपर नहीं रहे। अब आप लोग देखोगे भी दो तीन दिन से लगातार मार्केट में अच्छी खासी रैली बनी हुई है। उस रैली के चलते जो small cap mid cap share है उनके अंदर जो बायर्स है फिर से एक्टिव हो रहे हैं और यही कारण है इस स्टॉक में प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान पाँच परसेंट की तेज़ी आना, पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगना। तो चलिए देखते हुए डाटा वगैरह कैसा है और क्या रहेंगे इसके आगे के मूवमेंट्स। बाय होल्ड सेल की मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है, कोई भी डिसीजन लेना खुद की रिसर्च एनालिसिस करके। तो यहाँ पर एएसएम की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो ये शेयर आपको एएसएम की फोर्थ स्टेज में एक्टिव दिखाई दे रहा है काफ़ी टाइम से, जो कि यहाँ पर आपको जो है अभी सात अगस्त को होते हुए नजर आया था एंट्री इसकी और अब तक वहीं पर एक्टिव। और इसका जो टाइमिंग है वो आप लोग देखोगे भी लगभग तीन महीने तक का टाइम होता है। तीन महीने तक आपको जो है ये एएसएम की फोर्थ स्टेज में या फिर जो है एएसएम स्टेज में देखने को मिलता रहेगा। उसके बाद यहाँ पर देखोगे छियालीस रुपये सत्तर पैसे के भाव में क्लोजिंग लिया है और वन पॉइंट एट मिलियन यानी कि अट्ठारह लाख के करीब स्टॉक में वॉल्यूम आते हुए नजर आई है। और इसने जो रिटर्न्स निकाल के दिए बाउंड वीक लो से लगभग दो सौ अस्सी परसेंट के। तो चलिए डाटा और इसके जो है अभी आगे के मोमेंटम देख लेते हैं। कोई खबर वगैरह नहीं आई है जिसके चलते स्टॉक में रैली बनी हो। पहले भी आपको बताया था कोई न्यूज़ नहीं आई है, कहीं आप लोगों को लगे कि कोई न्यूज़ आई हो फिर स्टॉक में रैली बनी हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर R S I M F I आपको बिल्कुल ठीक ठाक रेंज में दिखाई दे रहे हैं, फिफ्टी फाइव और थर्टी सिक्स के ऊपर एम एफ आई है। उसके बाद पीई अभी भी इसका हाई है, नाइन्टी नाइन पर है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा एक नेगेटिव इफेक्ट स्टॉक के ऊपर डालता है। अदरवाइज रिजल्ट्स आप लोग देखोगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पर प्रॉफिट जो जनरेट किया था एक सौ पचास परसेंट के करीब, और वहीं रिवेन्यू की बात करें तो तीन सौ ग्यारह परसेंट से इंक्रीज होते हुए नजर आए थे इसके रिवेन्यू ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। तो चलिए अब देखते हैं भाई इसका चार्ट और डाटा। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी Lloyds engineering work से रिलेटेड जो डाटा वगैरह देखने को मिला वो कैसा है। प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी चवालीस पचास, ओपन हुआ चवालीस साठ के भाव में तेजी के साथ, फिर स्टॉक नीचे आया चवालीस तक। उसके बाद आप लोग देखोगे सीधा स्टॉक छियालीस सत्तर के भाव में जाते हुए नजर आए और वहीं पर क्लोजिंग। ऐसे में मार्केट प्राइस के ऊपर एक अच्छा खासा बाय ऑर्डर लगा है जो कि तकरीबन आप लोग देखोगे दो लाख बाईस हज़ार क्वांटिटी का है और डिलीवरी पोजीशन इसकी शो नहीं हो रखी है क्योंकि स्टॉक एएसएम की फोर्थ स्टेज में एक्टिव है। तो चलिए अब देखते हुए इसका चार्ट।
तो यहाँ पर आपने देखा होगा, पहले भी मैंने इसके लेवल्स वगैरह आपको बताए थे जब ये स्टॉक यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा था, या फिर यहाँ पर स्टॉक ने गिरावट दिखाई, उसके बाद नीचे में इकतालीस रुपये बीस पैसे का हमारा सपोर्ट था, ऊपर में रेजिस्टेंस लेवल था फिर तिरतालीस रुपये पिचासी पैसे। जब ये शेयर तिरतालीस पिचासी के ऊपर में आया तो वहाँ पर आपको सपोर्ट बताया तिरतालीस पिचासी का, और ऊपर में हमारा फर्स्ट टारगेट या रेजिस्टेंस छियालीस रुपये पचास पैसे का, और प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान ये मूवमेंट्स हमें स्टॉक में आते हुए नजर आए हैं। अभी के टाइम तिरतालीस पिचासी का पहला सपोर्ट, इकतालीस बीस का सेकंड सपोर्ट, और ऊपर में इसके मूवमेंट्स आ सकते हैं इक्यावन रुपये पैंसठ पैसे तक के, ठीक है। लेकिन बाय होल्ड सेल की मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं आपको बार बार कहता हूँ कोई भी डिसीजन लेना है खुद की रिसर्च और एनालिसिस करके। And thank you for watching the video.